तकनीकी उद्योग में नवीनतम विकास में एप्पल ने सैमसंग के मुकाबले दुनिया के अग्रणी स्मार्टफोन निर्माता के रूप में अपनी स्थिति खो दी है। यह बदलाव 2024 की पहली तिमाही के दौरान iPhone की बिक्री में गिरावट के बाद आया है। सैमसंग, जो स्मार्टफोन बाजार में एप्पल का मुख्य प्रतियोगी रहा है, ने वैश्विक स्मार्टफोन बाजार में 20.8 प्रतिशत हिस्सेदारी के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया है। एप्पल की गिरावट का कारण सैमसंग सहित एंड्रॉयड स्मार्टफोन निर्माताओं से बढ़ती प्रतिस्पर्धा है। इस साल की शुरुआत में रिलीज हुए दक्षिण कोरियाई कंपनी के फ्लैगशिप गैलेक्सी एस चौबीस को उपभोक्ताओं ने खूब सराहा है। इंटरनेशनल डेटा कॉरपोरेशन आईडीसी के आंकड़ों के अनुसार सैमसंग ने जनवरी और मार्च 2024 के बीच दुनिया भर में बेचे गए दो सौ नवासी दशमलव चार मिलियन स्मार्टफोन में से लगभग बीस दशमलव आठ प्रतिशत की शिपिंग की। एप्पल की बाजार हिस्सेदारी में कमी स्मार्टफोन बाजार में अपना प्रभुत्व बनाए रखने में कंपनी की चुनौतियों को उजागर करती है। कंपनी iPhone को बदलने के लिए अगली बड़ी चीज खोजने के लिए संघर्ष कर रही है, जो कई वर्षों से उसके राजस्व का मुख्य स्रोत रहा है। कथित तौर पर एप्पल नए उत्पादों पर काम कर रहा है, जिनमें आभासी वास्तविकता और संवर्धित वास्तविकता उपकरण शामिल हैं। लेकिन ये देखना बाकी है कि क्या ये उत्पाद iPhone के समान सफलता प्राप्त कर सकते हैं।